हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तीस तक हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, इकतीस से हम लोग इस क्लास में पढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक करिएगा। जो लोग चैनल पर पहली बार है इस तरह के क्वेश्चन पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इकतीस। Dash is use for designing in three D. देखिए डिजाइनिंग में पूछा गया है थ्री डी का use. Curve, figure, surface. Dash का प्रयोग थ्री डी में डिजाइनिंग हेतु किया जाता है। देखिए इसमें पूछा गया है थ्री डी में डिजाइनिंग करने हेतु किया जाता है, किसका यूज़ किया जाता है? फर्स्ट है कर्व, सेकंड है फिगर, थर्ड है सरफेस। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट में है एक दो, सेकंड में है एक तीन, थर्ड में है दो तीन, फोर्थ में एक दो तीन। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट एक दो। कर्व और फिगर दोनों का यूज़ किया जाता है थ्री डी में डिजाइनिंग करने हेतु। कर्व फिगर, देखिए यहाँ पे एक दो मीन्स कर्व और फिगर दोनों का यूज़ किया जाता है थ्री डी में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty two, dash is not use a lining fabric. अस्तर के कपड़े के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। देखिए अस्तर के कपड़े के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है। फर्स्ट है वूल ऊन, सेकंड है जैप सिल्क, थर्ड है टफेटा, फोर्थ है साटन। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट वूल ऊन। अस्तर के कपड़े के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता। किसका नहीं किया जाता है? ऊन का प्रयोग नहीं किया जाता। ऊन को हम अस्तर नहीं लगाते, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं next question. Question number thirty three है rick rack are made up of. Rick rack dash से बनाए जाते हैं। देखिए रिक रैक पूछा गया है, रिक रैक किससे बनाए जाते हैं? फर्स्ट है पॉलिस्टर, सेकंड है साटन, थर्ड है जूट, फोर्थ है सिल्क। तो इसका करेक्ट आंसर है फोर्थ पॉलिस्टर। रिक रैक किससे बनाए जाते हैं? पॉलिस्टर से बनाए जाते हैं, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, dash can not be use a decorative patch in children cloth. बच्चों के वस्त्रों में डैश का सजावटी पैबंद के रूप में की भी किया जाता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। बच्चों के वस्त्रों में देखिए ध्यान दीजिएगा का सजावटी पैबंद के रूप में भी किया जाता है। क्या चीज़ किया जाता है? फर्स्ट है मोटिव्स, सेकंड है टक, थर्ड है डार्ट, फोर्थ है फंक्शनल गैदर्स मीन्स क्रियात्मक गैदर। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट मोटिफ। देखिए बच्चों के वस्त्रों में मोटिफ का सजावटी पैबंद के रूप में भी किया जाता है। क्या किया जाता है? मोटिफ का यूज़ किया जाता है। देखिए मोटिफ का ध्यान रखिएगा बार बार, बच्चों के वस्त्रों में मोटिफ का सजावटी पैबंद के रूप में भी किया जाता है मोटिफ, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं next question.
Band collar is usually dash inches wide. Band collar सामान्यतः डैश इंच चौड़ी होती है। देखिए इसमें बैंड कॉलर के बारे में पूछा गया है, सामान्यतः कितने इंच चौड़ी होती है। ऑप्शन फर्स्ट है वन, ऑप्शन सेकंड है जीरो पॉइंट फाइव, ऑप्शन थर्ड है टू, ऑप्शन फोर है फोर। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट वन। बैंड कॉलर सामान्यतः एक इंच चौड़ी होती है, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty six, dash is used in casing to pull elastic और रोप। डैश का प्रयोग केसिंग में इलास्टिक अथवा डोरी खींचने हेतु किया जाता है। देखिए ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, देखिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन भी है ये और CITS में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ध्यान दीजिएगा इसको। पूछा गया है केसिंग में इलास्टिक अथवा डोरी खींचने हेतु किया जाता है। फर्स्ट है बॉटकिंग, सेकंड है सीयर, थर्ड है रेजर, फोर्थ है सीजर कैंची। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट बॉटकिंग। देखिए बॉटकिंग का प्रयोग किया जाता है केसिंग में इलास्टिक अथवा डोरी खींचने के हेतु। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है dash is a part of press button. देखिए इसमें पूछा गया प्रेस बटन का पार्ट, फर्स्ट है स्टड, सेकंड है सॉकेट। तो यहाँ पे पूछा गया है डैश प्रेस बटन का भाग है, प्रेस बटन का भाग है, फर्स्ट है स्टड, सेकंड है सॉकेट। इसमें से प्रेस बटन का क्या भाग है वो पूछा गया है। फर्स्ट है इसमें ऑप्शन में फर्स्ट, सेकंड, सेकंड में ऑप्शन है हमारा सेकंड, थर्ड ऑप्शन है फर्स्ट, फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है first, first second means press button का क्या भाग है, स्टड भी है और सॉकेट भी है, दो के दोनों हैं, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the orientation of thread in a fabric is called. किसी फैब्रिक में धागे की दिशा को डैश कहा जाता है। देखिए इसमें धागे की दिशा को पूछा गया है कि क्या कहा जाता है। फर्स्ट है ग्रेन, सेकंड है सेल्वेज, थर्ड है बॉविंग, फोर्थ है बायस। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट ग्रेन। देखिए किसी फैब्रिक में धागे की दिशा को, धागे की दिशा को क्या कहा जाता है, ग्रेन कहा जाता है, इसीलिए option first is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है fabric spreading is independent of dash. Fabric spreading dash से मुक्त होता है। देखिए फैब्रिक स्प्रेडिंग किससे मुक्त होता है उसके बारे में पूछा गया है। फर्स्ट है बॉडीज ब्लॉक, सेकंड है वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन की मात्रा। सेकंड है capacity of cutting machine, cutting machine की क्षमता। फोर्थ है हमारा थिकनेस ऑफ फैब्रिक, फैब्रिक की मोटाई। तो इसका करेक्ट आंसर है first bodies block. Fabric spreading bodies block से मुक्त होता है, इसलिए option first is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, dash is a process of making basic style pattern from a block pattern. देखिए ब्लॉक पैटर्न से मूल स्टाइल बनाने की प्रक्रिया को डैश कहते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। ब्लॉक पैटर्न से मूल स्टाइल पैटर्न बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? फर्स्ट है एडॉप्टेशन, सेकंड है मैनिपुलेशन, थर्ड है ड्राफ्टिंग, फोर्थ है ड्रेपिंग। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट एडॉप्टेशन। एक ब्लॉक पैटर्न से मूल स्टाइल पैटर्न बनाने की प्रक्रिया को एडॉप्टेशन कहते हैं, इसीलिए option first is the correct answer. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। इससे आगे के क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 से मैं आप लोगों के लिए कल लेके आऊँगी। बस कंटिन्यू वीडियो से बने रहिए। वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। और जिसने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप लोग वहां से टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। जल्दी ही मिलती हूँ मैं आप लोगों के साथ में एक नई वीडियो में। Thank you.